दोस्तों आप हमारे स्क्रीर पर इस बाबा को देख रहे हैं इस बाबा को अगर आप नहीं जानते हैं तो आएए इस बाबा के बारे में मैं आपको जरा विस्तार के साथ बता रहा हूँ इस बाबा का नाम है जलेवी बाबा और इस बाबा के उपर जो आरोप लगा था कल कोट के अंदर वो आरोप साबित हो चुका यानि के ये बाबा 120 महिलाओं के साथ रेप करता था और उसके बाद जिस तरह से इस पर मुकदमा चला और मुकदमा चलने के बाद उस पर ये दोस इस महिलाओं के साथ रेप कर असलील वीडियो बनाने वाला जलेवी बाबा दोसी करा जिहां आप सही सुन रहे हैं बिना फुजूल के बेकार के मुसलमानों को दीन इसलाम को और दीन मजहब को बदनाम करने की कोशिस हिंदू की तरफ से भगवाधारियों की तरफ से किया जा रहा है लेकिन इस वीडियो में जो सच्चाई मैं आपको दिखाने जा रहा हूं बेकार के दीन मुसलमानों को या मजहब को बदनाम किया जा रहा है दीन इसलाम को बदनाम किया जा रहा है लेकिन ये जलेवी बाबा जो भगवा पहनता है भगवा कलर का ये कपड़ा पहनत के साथ साथ ये किस तरह का काम करता है आप हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि सुमर शेखर ये भी लिखते हैं आरोप साबित होने के बाद दुशकर्मी बाबा कोट में गिलिगडाने लगा जिहां आप सही सुन रहे हैं जब इस जलेवी बाबा को जो तकरीबन 120 महिलाओं के साथ रेप करता था और फिर उसका वीडियो बनाता था जब इसको कोट ने दोसी करा दिया तो तब जो है ये जलेवी बाबा कोट के अंदर ही गिलिगडाने लगा और रोने लगा आकिर इस तरह के रोने का फाइदा क्या है जब कि इतनी घिनोनी हरकत इस बाबा की तरफ से किया जा रहा था एक चीज़ मैं आपको बताओं के पूरे हिंदुस्तान ही नहीं पूरी दुनिया के अंदर मुसल्मानों को बदराम करने की कोशिस की जा रही है मुसल्मानों को सताया जा रहा है कहीं मुसल्मानों के घरों पर बुलोजर चलाया जा रहा है कहीं तो मुसल्मानों को पकड़ कर सरे आम सडकों पर पिलर पे या खंबे पे बांध कर उसको पिटा जा रहा है आकिर इस तरह क्या जल्म मुसल्मानों पर क्यों किया जा रहा है हिंदुस्तान के अंदर अलग अलग राज्य की अगर मैं बात करूँ चाहे वो राजिस्तान हो मद्पर्देस हो और इस तरह के चाहे उतर पर्देस हो बंगाल हो इन तमाम जो है राज्य में मुसल्मानों पर जल्म के पहार को ढाये जाते हैं दोस्तों इस खबर को सुनने के साथ साथ आपको क्या लग रहा होगा कि ये भगवा पहनने वाला ये जो गैर कौम है ये भगवा रंग का पहनता है और फिर जो है वो महिलाओं के साथ रेप करके असली हरकत उनके साथ करके वीडियो बनाके करना इस चीज को आप किस अंदाज से देख रहे हैं क्या ये सही कर रहा था या ये घलत कर रहा था जोस्तों आपको हमारे इस वीडियो के निचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है अगर आप सची खबर को पाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ साथ साइड में दिया गया एक छोटा सा बेला आइकोन होगा उसको दबाना एक दम ना भुले मिलते हैं बहुत जल्द इसी तरह कि एक और नई खबर को लेकर तब तक जैहिंद खुदा हादी